Everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। सो, आज की जो हमारी न्यू वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अगेन bsc5thsemester के Zoology Paper 1 से Unit 1 का 4 topic, that is your Sycon. Okay, इससे पहले हम लोगों ने ऑलरेडी यूग्लीना, पैरामीशियम, मोनोसिस्टिस कवर कर लिया है and this is our four, uh, fourth topic, uh, that is Sycon, and after that we will move forward on our Obelia and Aurelia. So we are done with the protozoans. Now in this video we are going to discuss about the poriferans, and poriferans में आपको Sycon जो है वो देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पोरीफेरा जो है, पहले तो मैं आपको एक बार Unit 1 का कंटेंट दिखा देती हूँ। देखिए, Unit 1 में हम लोगों को पढ़ना था प्रोटोजोआ से यूग्लीना, मो-, अ, मोनोसिस्टिस एंड पैरामीशियम। पोरीफेरा से हमें Sycon पढ़ना था एंड Coelentrate से हमें ओबेलिया एंड ऑरेलिया पढ़ना था। ठीक है, लाइक पढ़ना है अभी। तो we are done with these three and now we are talking about the Sycon. ठीक है, नाउ Sycon जो है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, देखने में आपको बहुत ही सुंदर और बहुत ही खूबसूरत नजर आते हैं ये। ठीक है, आप समझिए जो हमारा Sycon है इसे हम स्काइफा भी कहते हैं। ओके, क्या कहते हैं हम इन्हें? स्काइफा भी कहते हैं। और स्काइफा जो है ये एक वर्ड से लिया गया है, that is स्काइफोज। ओके, तो स्काइफोज मतलब क्या होता है ना कि स्काइफोज मतलब हम जानते हैं कि कप, स्काइफोज मतलब होता है कप। तो एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो आपको कप की तरह दिखाई दे रहा है उसे ही आप क्या कहते हो, स्काइफा कहते हो। अनदर भी इनके काफ़ी सारे नेम्स हैं, लाइक अगर मैं बात करूं तो स्काइफा का अनदर नेम अर्न स्पॉन्ज है। ठीक है, आप इन्हें अर्न स्पंजेस भी कहते हो। सेकंड, आप इन्हें क्रो स्पंजेस भी कहते हो। तो ये चीज़ें भी याद रखिएगा आप लोग। ओके, कॉमनली हम इन्हें क्या कहते हैं, अर्न स्पंज भी बोलते हैं। अर्न स्पंज का मतलब क्या होता है एक्चुअली? अर्न स्पंज का मतलब आप समझ सकते हैं अ वाटर वेसल, क्योंकि जब आप इनका watercanalsystem अभी जब मैं पढ़ाऊंगी तो वहाँ आप काफ़ी इंटरेस्टिंग इनका watercanalsystem देखोगे। तो वाटर वेसल मतलब एक ऐसा मैंने बर्तन लिया है जिसमें मैंने पूरी तरीके से पानी भर दिया है, और वो बर्तन कैसा है, वो बर्तन है कप के नुमा। ये हो गया कप, ठीक है, लाइक अगर मुझे बनाना हो नॉर्मली जो ये टर्म्स एक्चुअली बोल रहे हैं, अगर मैं उसे ड्रॉ करूं तो ये हमारा कप हो गया, है ना, ये कप हो गया। और इसके अंदर अब मुझे क्या करना है, पानी भर देना है। तो अब मैं इसके अंदर पानी भर दूंगी तो कुछ इस तरीके से ये स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। अब जैसे ही आप इसे उल्टा करोगे इस स्ट्रक्चर को, ये कप वाले स्ट्रक्चर को, तो आप इस स्ट्रक्चर को कुछ इस तरीके से पाओगे, है ना, कुछ इस तरीके से पाओगे। उल्टा कर दिया तो, और फिर से इसमें क्या करो, पानी भर दो, और ये आपने भर दिया इसमें पानी। तो now this structure is your what, this structure is your sycon's structure, जो कि पूरा पानी से भरा हुआ है। तो इस वजह से हम इसे water vessel that is urn sponge कहते हैं। क्रो स्पंज क्यों कहते हैं? तो क्रो स्पंज इसलिए कहते हैं क्योंकि जब इनकी आप बॉडी, ये, ये वाला जो स्ट्रक्चर देख रहे हो, ठीक है, ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, तो ये ऊपर वाला पार्ट जो है ये ऐसे स्मूथली नहीं होता है, ये क्रो स्पंजेस लाइक जैसे क्रो के फेदर्स होते हैं ना, इस तरीके से होता है। एंड फिर आगे चल करके अपना बॉडी जो है इस तरीके से बना लेता है। तो ये जो फेदर्स आपको कौवे के फेदर्स जैसे आपको दिखाई दे रहा है, फ्रिंजेस निकले हुए होते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं और ये स्पिक्यूल्स जैसे एक कौवे का पंख होता है ना, उसी तरीके से इनमें ये स्पिक्यूल्स बाहर निकला होता है। That's why, क्योंकि क्रो के फेदर्स के नुमा आपको ये दिखाई देते हैं, तो ये क्रो स्पंज हम इन्हें बोलते हैं। ओके, तो मैंने क्या बताया, इनके तीन कॉमनली नेम हैं और तीनों इन्हें क्यों बोला जाता है मैंने उसका आपके साथ डिस्कशन भी किया। सबसे पहले मैंने बताया कि इन्हें हम स्काइफा कहते हैं क्योंकि इसे टर्म से लिया गया है, कप टर्म से, स्काइफोस टर्म से लिया गया है। सेकंड, हम इन्हें अर्न स्पंज कहते हैं। अर्न स्पंज इस वजह से कहते हैं क्योंकि ये वाटर वेसल की तरह आपको दिखाई देते हैं। एंड अर्न स्पंज के बाद हम इन्हें क्रो स्पंज कहते हैं because इनमें लॉन्ग, ठीक है, इनमें क्या होता है, लॉन्ग एंड स्ट्रेट आपको जो स्पिक्यूल हैं वो दिखाई पड़ते हैं। ठीक है, so these are three terms, three common name जो कि आप Sycon को बोलते हो। Now let's talk about the classification, वर्गीकरण इन साइकन्स का। ओके, देखिए जो क्लासिफिकेशन है हमारे Sycon का, वर्गीकरण जिसे हम कहते हैं, उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे Sycon के किंगडम की। तो किंगडम इनका एनिमेलिया है, फाइलम इनका पोरीफेरा है, क्लास इनका कैलकेरिया है, ऑर्डर हेट्रोसिला है, फैमिली साइटिडी है एंड जीनस Sycon है। ठीक है, देख लीजिए यहाँ पर जीनस इनका Sycon है। तो हम एक एक करके बात करेंगे।
देखिए एनिमेलिया किंगडम तो बहुत ही जनरल बात है कि एनिमल है तो एनिमेलिया में रख दिया। Let's talk about the Porifera. Porifera के बारे में मैं अभी आगे बात करूंगी, बट मैं यहाँ आपको बताती हूँ कि पोरीफेरा मतलब क्या है। देखिए पोरीफेरा का मतलब ये है कि ये लोवेस्ट मल्टी सेलुलर एनिमेलिया है। क्या है? Lowest multi cellular Animalia. Lowest, wait a minute, let me change the colour. ठीक है, लोवेस्ट मल्टी सेलुलर एनिमल मतलब ये कि ये बहुकोशीय तो हैं लेकिन काफी ज्यादा निम्न स्तर के बहुकोशीय ये होते हैं। इनके जो पोर्स, मतलब इनमें पोर्स पाए जाते हैं, क्योंकि नाम से ही पता चल रहा है पोरीफेरा, तो इनमें पोर्स पाए जाते हैं बहुत सारे। इनकी बॉडी पे इस तरीके से पोर्स आपको दिखाई देते हैं। जो बड़ा वाला पोर होता है उसे आप क्या बोलते हो? ऑस्क्यूलम, और जो छोटा वाला पोर होता है उसे आप ऑस्टिया बोलते हो। इनके पास क्या होता है? स्पंजी अपीयरेंस होती है, है ना। उसके अलावा कोई भी ऑर्गन नहीं है, no organ in their body, कोई ऐसा स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं है जो इनका पूरा मेटाबॉलिक प्रोसेसेस कराता हो। और हमारे पोरीफेरा में जो न्यूट्रिशन होता है वो काफ़ी बार, काफ़ी बार क्या अधिकतर ही आपको होलोजोइक नजर आता है, क्योंकि कोई ऑर्गन नहीं है, आराम से ये घोट लिया किसी भी खाने को। And the most important thing कि they have the power of regeneration. Regeneration की पावर भी इनमें काफ़ी ज़्यादा आपको नजर आती है। तो these are the characteristic of Porifera, जो कि हर पोरीफेरा, भले वो आपका Sycon हुआ या कोई अदर पोरीफेरन्स हुए, उसमें आपको ये नजर आएगा। ठीक है, let's talk about the Calcarea. Now Calcarea जो है, अब इसमें हमने Sycon को रखा है, तो क्या-क्या Sycon के अंदर कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए। तो यहाँ पर जो स्केलेटन्स होंगी जो हमारे Sycon की, वो बनी होंगी कैलकेरियस स्पिक्यूल्स से। किससे बनी होंगी? कैलकेरियस स्पिक्यूल्स से। ओके, और ये जो कैलकेरियस स्पिक्यूल्स हैं, कांटेनुमा स्ट्रक्चर जो है, ये बना होगा कैल्शियम कार्बोनेट, जिसे कि आप कहते हो silica, C A C A C A C O three. तो ये सी ए सी ओ थ्री जो है सिलिका, इससे इनकी जो बॉडी, जो स्केलेटन है वो बनी होती है। और बॉडी कैलकेरियस जितने भी आपको पोरीफेरेंस दिखेंगे उन सभी की बॉडी आपको सिलेंड्रिकल दिखाई देगी, साथ ही साथ वो रेडियल सिमेट्री शो करेंगे। कैसी सिमेट्री? Radial symmetry. तो अभी तक हमने इनके क्लासिफिकेशन से ही जान लिया कि जो Sycon है वो लोवेस्ट मल्टीसेलुलर एनिमल है, इनमें पोर्स हैं ऑस्टिया एंड ऑस्कुलम नाम के, इनकी स्पंजी अपीयरेंस होती है, कोई ऑर्गन नहीं है इनकी बॉडी में, न्यूट्रिशन होलोजोइक है, पावर रीजनरेशन की काफ़ी ज़्यादा है, मतलब कि अगर कोई भी पार्ट टूट जाता है तो वो बहुत ही आसानी से वापस से आ जाएगा। फिर हमने कैलकेरिया से जाना कि जो इनका स्केलेटन है वो कैसा है, बना हुआ है कैलकेरियस स्पिक्यूल से, एंड ये कैलकेरियस स्पिक्यूल्स बने हैं calcium carbonate that is silica C A C O three से।
और इनकी बॉडी जो है वो सिलेंड्रिकल है और रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। तो इतना कुछ आपने केवल क्लासिफिकेशन से देख लिया है ना। अब नाउ अब हम बात करेंगे हेट्रोसीलिया क्या है भाई, इनके ऑर्डर क्या आपको सजेस्ट कर रहे हैं कि कौन-कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको देखने को मिलेंगे। तो हेट्रोसीलिया जो है इसमें आपको basically the most important thing, the most important thing that is syconoid type of, आपको यहाँ पर साइकनॉइड टाइप का आपको यहाँ पर Canalsystem दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? Syconoid type of canalsystem. अभी मैं बताऊंगी syconoid type of canalsystem क्या है, जो कि बेसिकली हमारे साइकन में ही पाया जाता है। ल्यूकोनॉइड टाइप का भी होता है तो वो दूसरे जानवर्स में पाया जाता है। यहाँ पर हेट्रोसिलस बताता है कि हमें हमारे जो साइकन है उसमें साइकिनॉइड टाइप का Canalsystem दिखेगा, जो कि मेजर पार्ट है आज के टॉपिक का। सेकेंड, इनकी जो बॉडी होगी वो वेस शेप की हो सकती है, जैसे आपके घर में जो फूल रखे जाते हैं तो उसके लिए पॉट्स होते हैं, तो वैसे इनकी बॉडी होगी। और जो बॉडी वॉल होगी, अगेन the most important, आपको यहीं से पता चल जाता है कि इनकी बॉडी वॉल जो है वो फोल्डेड होगी। यहीं से पता चल जाता है आपको, आपको अंदर कुछ पढ़ना ही नहीं है, आपको स्ट्रक्चर देखना ही नहीं है। हेट्रोसीला में है, आपको पता है कि बॉडी वॉल जो है वो फोल्डेड है। ठीक है, इतनी कुछ बातें हमने अभी तक साइकन के बारे में इनके क्लासिफिकेशन से ही जान ली। अब फैमिली साइटिडा, फैमिली साइटिडा क्या बताता है? साइटिडी इसको बोलेंगे कि ये जो है व्हाइट से क्रीम कलर को, आ, क्रीम कलर के आपको दिखाई देते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर इमेज लगाया है। तो ये आपको इसी तरीके से व्हाइट से लेकर के क्रीम कलर के आपको साइकन्स जो है वो दिखाई देंगे। एंड ये अपने एक सबस्ट्रेटम, नीचे के एक सबस्ट्रेटम से जुड़े होंगे। Like this is the sycon and ये जुड़ा होगा एक सबस्ट्रेटम से, आराम से खड़ा होगा। जैसे आप जमीन पे खड़े होते हो वैसे ही वो कैसे ख-, कहाँ खड़ा होगा, उस सबस्ट्रेटम पे खड़ा होगा। जो भी रॉक पे वो, आ, चिपका होगा उसे हम क्या कहेंगे, सबस्ट्रेटम कहेंगे। तो इनका सबस्ट्रेटम हो कौन-कौन सकता है, तो सेल हो सकती है, ठीक है, different type of other organisms के ऊपर के खोल जो होते हैं सेल्स हो सकते हैं या फिर रॉक्स हो सकते हैं। तो ये चीज़ आपको फैमिली साइटिडी बताता है। Okay, so we are done with the classification and I hope कि आपको चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई हैं। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो please go ahead and take a screenshot. Now let's move on our next slide, that is Porifera के इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स। ठीक है, जैसे हमने प्रोटिस्टा प्रोटोजोन्स के पढ़े थे वैसे ही हम पोरीफेरा के इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे। ओके, सो, देखिए हम पोरीफेरन्स को कॉमनली स्पंजेस बोलते हैं। हिंदी में अगर आपको नोट्स चाहिए परेशान नहीं होइए, यहाँ मैंने नोट्स ऑलरेडी बनाकर रखा हुआ है, आपको केवल स्क्रीनशॉट लेना है। Just wait and watch and थोड़ा सा बस सुन लीजिए। कॉमनली हम इन्हें स्पंजेस कहते हैं, ठीक है, और ये मोस्टली मैराइन होते हैं, मैसाइन नहीं मैराइन। मैराइन मतलब क्या कि जो पानी होगा, जिस पानी में ये रह रहे होंगे वो थोड़ा सा खारा होगा। जो स्पॉन्जिला होता है, यू स्पॉन्जिला आप इसे बोलते हो, ठीक है, वो फ्रेश वाटर पोरीफेरन है, तो उसे आप याद रखिएगा, एक्सेप्शंस में होते हैं। मोस्टली आपको मैराइन दिखेंगे। इनमें जो watercanalsystem है वो काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है। वाटर, ठीक है, यहाँ पे एस नहीं होगा, वाटर। तो watercanalsystem इसमें पाया जाता है। डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, ल्यूकोनॉइड हो सकते हैं, साइकेनॉइड हो सकते हैं। डाइजेशन इनमें इंट्रासेलुलर होता है, मतलब कि सेल के अंदर। एक देखिए, जब ये सेल पहला है, ये सेल दूसरा है, अगर सेल के अंदर ही क्या हो रहा है, डाइजेशन हो रहा है, मतलब इसी के अंदर डाइजेशन हो रहा है, तो ये इंट्रा है, इंट्रासेलुलर। और जब सेल और सेल के आ, मतलब बिटवीन में हो रहा है, इन बिटवीन टू सेल हो रहा है, तो हम उसे इंटरसेलुलर कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर विद इन अ सेल, एक ही सेल के अंदर क्या होता है, डाइजेशन होता है, that's why हम इसे इंट्रासेलुलर बोल रहे हैं, ठीक है। वाटर कैनाल जो कि इनमें काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है, वही रिस्पॉन्सिबल होता है इनमें nutrition, excretion, respiration and reproduction की प्रोसेस के लिए। क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर कोई भी स्पेशल ऑर्गन नहीं पाया जाता है, ओके। इनमें जो कोएनोसाइट्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनकी महत्वता मैं आगे आपको बताऊंगी, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कॉलर सेल्स इसमें प्रेजेंट होते हैं, again the most important. Skeleton जो होती है वो स्पिक्यूल से बनी होती है, मैंने बताया। और स्पॉन्जिन फाइबर्स जो होते हैं आपके कैल्शियम कार्बोनेट्स जो होते हैं उससे आपको देखने को मिलते हैं। हर्माफ्रोडाइट इनकी बॉडी होती है। सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको देखने को मिलता है। फ्रेगमेंटेशन, इंटरनल बडिंग के द्वारा आपको एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिल जाता है। फर्टिलाइजेशन इनमें इंटरनल होता है और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। नाउ जहां पर भी इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा वहां पर लार्वा का फॉर्मेशन बनना, मतलब एक लार्वा तो जरूर बनेगा। तो जो भी हमारे पोरीफेरन्स होते हैं उनमें लार्वा की अगर मैं बात करूं, स्पेशली मैं sycon की बात करूं, तो उनका लार्वा है एम्फीब्लास्टुला, ठीक है। क्या लार्वा है? एम्फीब्लास्टुला लार्वा है। और जितने भी पोरीफेरन्स होते हैं उनमें the most important poriferans, अभी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। The most important poriferans are Sycon, जिसके, जिसे आप स्काइफा बोलते हो, स्पॉन्जिला जिसे आप फ्रेश वाटर स्पंजेस बोलते हो, you Spongia जिसे आप बाथ स्पंजेस बोलते हैं, एंड ल्यूकोसोलेनिया ये भी आपका एक अनदर पोरीफेरा है। तो these are the examples of poriferan जिसमें sycon आपके बीएससी में दिया गया है पढ़ने के लिए, ठीक है। अब हिंदी वाले बच्चे आप लोग भी जल्दी से इसे क्या करिए, स्क्रीनशॉट करिए। और जहाँ पर ये अधिकतर मैसाइन लिखा हुआ है ना, वहाँ पर अधिकतर मैसाइन नहीं मैराइन वाटर कर लीजिएगा और वेट्स कैनॉल को वाटर कैनॉल कर लीजिएगा। उसके अलावा तो सब कुछ ठीक ही है यहाँ पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पोरीफेरेंस को अगर मैं बताऊं तो पोरीफेरेंस तीन क्लासेस में बांटी गई हैं, ठीक है। The first one is your Calcarea, जिसमें आपको स्केलेटन टाइप, जैसे हमने पढ़ा कि हमारा Sycon कैलकेरिया क्लास से बिलोंग कर रहा है, तो कैलकेरिया में जो स्केलेटन है वो बना हुआ है कैल्शियम कार्बोनेट से। हेक्सा टिनेडिलीडा ये हमारा सेकंड क्लास है पोरीफेरा का, जिसमें जो स्केलेटन होगा वो सिलिका का बना होगा। And example of this is Hyalonema. And third class है हमारा डेमोस्पॉन्जिया, जिसमें जो स्पॉन्जीन है, ठीक है, या फिर सिलिका है, वो आपके स्केलेटन को बनाते हैं। एंड the यहाँ पर एग्जाम्पल है you Spongia, जिसे कि आप बाथ स्पंज भी कहते हो, ठीक है। काफ़ी बार पूछा जाता है कि बाथ स्पंज किसका कॉमन नेम है, तो इसे याद रखिएगा, ठीक है। तो कैलकेरिया में आपने देखा कि जो स्केलेटन है वो calcium carbonate C A C O three से बना है, हेक्सा टिनिडलीडा जो है सिलिका से बना है, और जो हमारा डेमो आपका देखा, एक मिनट, what Demospongiae जो है इसमें आपने देखा कि स्केलेटन स्पॉन्जीन या फिर सिलिका से बना हुआ है, ठीक है। तो ये तीन चीज़ याद रखिएगा, कैलकेरिया, हेक्सा टिनिलेनी टीनिलिडा, ठीक है, <laughs> ऐसे ऐसे नेम होते हैं ना, और Demospongiae. Okay, now let's move on our next slide. Shape, size and habit, habitat पढ़ेंगे। शेप अगर मैं बात करूं Sycon की, तो Sycon का शेप टिपिकली आपको सिलेंड्रिकल दिखाई देता है, ट्यूबुलर बॉडी होती है, सेंट्रल कैविटी बीच में, जो ऐसे मैं बता रही थी ना कि ये कप है, तो ये जो बीच वाला पोर्शन है, ये पूरा पोर्शन आपका ना क्या है, स्पॉन्जोसील है। ये जो पूरा पोर्शन है ये बीच का, this is the spongocoel, और ये पोर्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वाटर Canalsystem में, अभी आपको पता चलेगा। तो ये सेंट्रल कैविटी एक्चुअली होती है, this is the body and ये सिलेंड्रिकल हो गई और बीच में इनके ऐसे स्पॉन्जोसील हो गया जो कि सेंट्रल कैविटी होती है। बीच में खाली, ये पूरा पूरा खाली होता है, कुछ भी इसमें नहीं होता है, because again I am saying this कि कोई इसमें क्या है, ऑर्गन ही नहीं पाया जा रहा है। ओके, फिर मल्टी सेलुलर आपको यहाँ पर रेडियल कैनॉल्स दिखाई देते हैं। क्या दिखाई देता है, मल्टी सेलुलर रेडियल कैनॉल्स दिखाई देंगे। उसके अलावा आउटर सरफेस, अ, मतलब जो कि बाहर से अंदर आपको पूरी तरीके से लगे हुए वो रेडियल कैनॉल्स दिखाई देंगे। साइज की मैं बात करूं तो ये वेरी कर सकते हैं साइज में, काफ़ी ज़्यादा छोटे से बड़े हो सकते हैं। लाइक अगर मैं टिपिकल साइज़ बताऊं तो इनकी 2.5 से 7.5 सेंटीमीटर ये होती है, ठीक है। तो ये साइज़ इनकी थी जो कि काफ़ी ज़्यादा छोटी साइज है। और मैं अगेन बार बार कह रही हूँ कि स्क्रीनशॉट प्लीज़ लेते चलिएगा, मैं हो सकता है किसी स्लाइड में ना बोल पाऊँ, तो आप लोग प्लीज़ अपने आप से ही जो स्क्रीनशॉट है उसे लेते चलिए। नाउ अगर मैं बात करूँ इनके हैबिट एंड हैबिटेट की, तो हैबिट Sycon स्पंज जो है ये जनरली आपको सिडेंट्री दिखते हैं और ये सबस्ट्रेट जैसे कि रॉक हो गया, शेल हो गया या किसी हार्ड सरफेस से हमेशा जुड़े हुए होते हैं, खड़े रहते हैं वहीं पर, ठीक है। ये सेशाइल ऑर्गेनिज्म होते हैं, मतलब कि ये हिल डुल नहीं सकते हैं। अगर मोटाइल लिखा होता तो हिल डुल पाते, और अगर सेशाइल लिखा है डैट मीन्स कि एक ही जगह पे चुपचाप सावधान अवस्था में खड़े रहेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा कि S for Sycon and S for सावधान, एस फॉर सेसाइल, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखिएगा कि ये सेसाइल होते हैं, किसी भी पॉइंट पे ये एक जगह से दूसरे जगह पे नहीं जा सकते हैं। हैबिटेट की मैं बात करूं तो ये जनरली आपको मैराइन हैबिटेट में दिखाई देंगे, shallow coastal water, coral reef वगैरह में आपको ये देखने को मिलेंगे। काफ़ी सारे चट्टान जहाँ पर होंगे ना वहाँ पर आपको Sycon जो है वो देखने को मिल सकते हैं। वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं और अकेले मतलब कि सॉलिटरी भी पाए जा सकते हैं और साथ ही साथ ये काफ़ी सारी कॉलोनीज में भी पाए जा सकते हैं। ओके, तो we are done with the shape, size, habit and habitat. Now let's talk about the morphologyofsycon, जिसमें हम Sycon के डिफरेंट बॉडी स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे, ठीक है। समझने की कोशिश करेंगे कि Sycon के कौन-कौन से बॉडी स्ट्रक्चर्स जो हैं वो हैं, ठीक है। Sycon की अगर मैं बात करूं तो अभी मैंने बताया कि सिलेंड्रिकल होते हैं, ठीक है, ब्रांच्ड सिलेंड्रिकल भी ये हो सकते हैं, और जो ब्रांचेज निकली होती है वो सेम ही सबस्ट्रेटम से निकली होती है, like this is the substratum, ठीक है। सो ये कुछ आपको इस तरीके से Sycon जो है वो देखने को मिलेगा, and this is none as the branch. And ये बड़ा वाला जो पोर्शन है, ओपनिंग है, this is ossiculum, ठीक है, ये ऑसिकुलम है। एंड छोटे-छोटे आपको जो पोर्स इन पे दिखाई देंगे ये पोर्स आपके कहलाते हैं ऑस्टिया, ठीक है। तो छोटे-छोटे जो पोर्स हैं वो ऑस्टिया और बड़ा वाला जो है वो ऑस्क्यूलम। काफ़ी बार बच्चे भूल जाते हैं, तो याद रखिएगा कि जो ऑस्क्यूलम है ये बड़ा टर्म है, that's why बड़ा वाला जो, अ, ओपनिंग होगा वो ऑस्क्यूलम होगा, और ऑस्टिया छोटा सा टर्म है तो ये छोटा वाला पोर होगा। ओके, तो ये चीज़ आपको समझ में आई। Now even though जो बॉडी है इनकी ये फर्म, अ, रहती है कॉन्स्टेंटली, लेकिन ये स्लाइटली फ्लेक्सिबल भी होते हैं, मतलब कि हिलडुल लाइक हवा हवा आएगी तो वो थोड़ा सा इधर उधर हो जाएँगे, बट खुद से चल के कहीं नहीं जाने वाले हैं। Okay, they have minute opening called pores, जिसे कि ऑस्टिया कहते हैं, मैंने बताया। और एक बड़ा सा आपको ओपनिंग इनके एंड में नजर आएगा, उसे आप कहोगे ऑसिक्यूलम, ठीक है। तो दो टर्म्स आपको यहाँ पर याद रखने हैं, the ostia the smallest pore, मतलब small pore, and osculum the large pore, ठीक है, ये लार्ज होता है। ये आपको यहाँ से बॉडी स्ट्रक्चर्स में पता चला। अब अगर इनके बॉडी स्ट्रक्चर में मैं और चीज़ों की बात करूं तो स्क्रीनशॉट ले लो पहले। हम्म, समझिए, अब यहाँ पर स्ट्रक्चर्स की बात करते हैं। ये रहा ऑसिकुलर फ्रिंजेस ऑफ मैन हेक्सॉन। यहाँ पर आपको ना ऐसे ऊपर की तरफ दिखाई देगा, तो इसे ही आप बोल रहे हो ऑसिकुलर ऑफ मॉन हेक्सॉन। ये बॉडी स्पिक्यूल्स आपको यहाँ पर नजर आएंगी ऐसे करके। डर्मल ऑस्टिया, ये जो छोटे-छोटे पोर्स आपको दिखाई दे रहे हैं, और ये इनकी ओवरऑल बॉडी है, और ये इनका ऑसिकुलम है, ठीक है। और नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा कॉमन बेस जो कि सबस्ट्रेटम से जुड़ा हुआ होगा। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा प्यारा सा डायग्राम है। तो अगर आप इसे अपने एग्जामिनेशन की कॉपी में भी बनाना चाहते हैं तो आप आराम से बना सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। जो वॉल होती है हमारे Sycon की, ये लाइंड होती है पिनाकोसाइट से। इनमें पिनाकोसाइट्स पाए जाते हैं। ये एक सेल होते हैं, छोटे-छोटे सेल्स होते हैं, तो उन्हीं से पूरी की पूरी बॉडी जो है वो लाइंड होती है। पूरी जो दीवार होती है इन्हीं कोशिकाओं से प-, अ, प्रतिबंध होती है। ओके, इनकी जो बॉडी वॉल है इसमें दो लेयर आपको दिखाई देगी। एक आउटर लेयर होगी जिसपे आपको ऑस्टिया वगैरह छोटे-छोटे पोर्स दिखाई देंगे, एक इनर लेयर होगी जो कि मिक्स होगी, ठीक है, काफ़ी सारे सेल से मिलकर के बनी होगी। इनकी बॉडी रेडियली सिमेट्रिकल हो सकती है, एसिमेट्रिकल भी हो सकती है, और इनके पास कैपेबिलिटी होती है कि ये रीजनरेट पार्ट को फिर से वो क्या करें, आ, सॉरी लॉस्ट पार्ट को दोबारा से रीजनरेट कर लें। इनमें निडल लाइक स्पाइंस पाए जाते हैं जिसे कि आप स्पिक्यूल कहते हो, और इनकी पूरी ओवरऑल बॉडी पे ये स्पिक्यूल्स फैले हुए रहते हैं। ओके, चलिए अगर मैं आगे बात करूं, ठीक है, okay, now let's talk about the physiologyofsycon, the major part. तो अब हम पढ़ेंगे watercanalsystem. ओके, क्या पढ़ेंगे हम? watercanalsystem of. तो जो हमारी स्पंजेस का watercanalsystem होता है ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक होता है, और ये आपको देखने को मिलेगा कैसा, साइकनॉइड टाइप का। इस चीज़ को याद रखिएगा कि साइकनॉइड टाइप का इनका क्या होता है, watercanalsystem, जिसमें आपको डिफरेंट पार्ट्स पढ़ने हैं, जैसे कि ostia, spongocoel, radial canal, incurrent canal, prosopyles, excurrent canal and apophyles. ठीक है, तो हम बात करेंगे सबसे पहले स्ट्रक्चर की, then we will move forward on the, uh, whole like पूरा इलाबोरेशन। ठीक है, तो पहले मैं खुद से स्ट्रक्चर बना के आपको दिखाती हूँ, then उसके बाद हम लोग मूव ऑन करेंगे आपके थ्योरी पोर्शन पे। ओके, तो मैं कोशिश पूरी करूँगी कि मैं आपको बहुत अच्छे से ये स्ट्रक्चर बना करके दिखाऊं। कोई गलती होती है तो उसके लिए मुझे माफ़ करिएगा। ठीक है, देखिए सबसे पहले हम एक आउटर लाइनिंग करेंगे हमारे स्पंज की। ओके, तो ये रहा हमारा स्पंज का आउटर लाइनिंग, और ये आउटर लाइनिंग जब हमें watercanalsystem पढ़ना होता है तो ये काफ़ी ज़्यादा वाइड होता है, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा वाइड बहुत सारे अंदर सेल्स देखने हैं। तो ये मैंने एक वाटर, एक मैंने स्पंज को उठाया, उसकी सर्जरी करने के लिए उसे खोला, तो ये आपको यहाँ पर दिखाई देंगे क्या, ऑसिकुलर फ्रिंजेस। ये हैं इनकी क्या, ऑसिकुलर फ्रिंजेस। और नीचे अब ये जो पोर्शन है ये सबस्ट्रेटम से कुछ इस तरीके से जुड़ा होगा, ठीक। जैसे ही आप इनकी बॉडी के अंदर मतलब देखोगे, जैसे जैसे आप इन्हें काटते जाओगे तो आप यहाँ पर अब एक इस तरीके से जगनुमा स्ट्रक्चर देखोगे, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और इसे आप बहुत ही प्यारा सा ऐसा रिबन लाइक स्ट्रक्चर आप बनाते जाओ, ठीक है। और बनाते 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 इसे इस वाले पॉइंट से जोड़ दो, ठीक है। ये आपने जोड़ा, अब ये आपके हो गए रेडियल कैनाल्स। ये जो आपने बनाया है these are your radial canals, okay. ये आपके रेडियल कैनाल्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं और ये आउटवर्ड से इनवर्ड, इनवर्ड से आउटवर्ड ये फैले रहते हैं, मतलब बाहर से अंदर, अंदर से बाहर। तो ये क्या होते हैं, ये पूरी तरीके से फैले होते हैं, ठीक है। ये समझ में आया। मैंने अभी तक आपको कौन-कौन से पार्ट बता दिए हैं और आपको कौन-कौन से पार्ट्स नज़र आ रहे हैं इन sycon में, अभी आप मुझे बताओ। सबसे पहला पार्ट जो हमने यहाँ पर देखा वो है ऑसिकुलर फ्रिंजेस, है ना। तो let's change the colour actually. ये हो गया ओ एफ ऑसिकुलर फ्रिंजेस, लिखते चलिएगा। और ये है हमारा ऑसिकुलम, ठीक है। क्या है ये? ये ऑसिकुलम है। ये इतना पोर्शन जो है ये हमारा ऑसिकुलम है। और ऑसिकुलम के बाद हमने क्या देखा, रेडियल कैनाल्स। तो ये हो गए हमारे रेडियल कैनाल्स आरसी, ठीक। और बीच में ये जो आपको इतनी बड़ी कैविटी दिख रही है, ठीक है, इसको मैं बनाने की कोशिश करती हूँ। ये जो आपको इतनी बड़ी कैविटी दिख रही है, this is your what, spongocoel, या you are right. तो ये बड़ी सी कैविटी जो है ये स्पॉन्जोसील्स है, ठीक है। इसको मैं कलर कर देती हूँ सो that मुझे भी थोड़ा अच्छा लगेगा, है ना। नाउ ये बीच में हो गया इनमें क्या, स्पॉन्जोसील। ये क्या है, स्पॉन्जोसील, ठीक। ये स्पॉन्जोसील हो गया। और आपको नजर आएगा डर्मल ऑस्टिया। कहाँ नजर आ रहा है आपको? नजर आ रहा है थोड़ा भी? अभी नजर आएगा कैसे, देखो। जब आप इसे कुछ इस तरीके से देखोगे ना, समझो, इसे जोड़ते जाओ, ये जो पोर्शन है ये जोड़ते जाओ, ये पोर्शन हो गया आपका क्या, ऑस्टिया। ये छोटे छोटे पोर्स जो हैं ये हो गए ऑस्टिया, जो कि इनकी बॉडी से आपको निकलते हुए दिखाई देगा। ये क्या है? ऑस्टिया है, ठीक। ये ऑस्टिया कैसे ऑस्टिया है भाई? ये देखो नजर आएगा अभी आपको ऑस्टिया। ये आपको ना, मैंने ये वाली जो वॉल है इसको काफी ज्यादा ऐसे क्या बनाई है, दूर बनाई है। क्यों? क्योंकि आपको समझ में आए, लेकिन समझाना मैं जो चाह रही हूँ उसे अच्छे से समझना। क्या ये जो आपको ये पोर्शन दिख रहा है ये ऑस्टिया है। ये क्या है? ये छोटे-छोटे पोर्स हैं और ये पोर्स बाहर और अंदर के जितने भी सामान हैं उन्हें क्या करेंगे, एक्सचेंज कराएँगे। तो what is these pores? These pores are ostia. हम स्टार्टिंग से बात करें तो हमने ऑस्टिया देखा, हमने स्पॉन्जोसील देखा, हमने रेडियल कैनाल देखा, और अब हम देखेंगे क्या, प्रोसोफाइल एंड एपोफाइल। प्रोसोफाइल कहाँ होता है? तो प्रोसोफाइल है बाहर का पार्ट। कहाँ है प्रोसोफाइल जो है वो है बाहर का पार्ट, जो कि आपको, अ, एग्जैक्ट लोकेशन, मतलब मैं इस पूरे जगह पर डायग्राम नहीं वो बना पाऊँगी, लेकिन मैं कोशिश आपसे करने के लिए, मतलब मैं कोशिश कर सकती हूँ। तो मैंने इनलार्ज व्यू भी आपको बताया। अब मैं एक, एक सरफेस लेके बताती हूँ, एक तरफ का लेफ्ट या राइट कुछ भी मान लीजिए आप, और उसको मैं बताने की कोशिश करती हूँ। दिस इज द, uh, लाइक ये मान लीजिए कि ये एक हमारा पोर्शन है, ठीक है, एक स्पंजेस है, तो मैंने उसका ये पोर्शन जो है इसे उठा करके यहाँ पे मैं बना रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आपको यहाँ पर दिखेंगे ऑस्टिया। बाहर से अगर आप अंदर की तरफ एक स्पंज के अंदर घुसते हो, मान लो आपके पास डोरेमोन का एक गैजेट आ जाता है और आपको इस स्पंज के अंदर छोटे से होकर के घुस जाते हो, तो सबसे पहले आप कहाँ जाओगे पता है? आप सबसे पहले इस ऑस्टिया से एंट्री लोगे, और ऑस्ट्रिया से एंट्री लेने के बाद, ऑस्ट्रिया नहीं बोल रही हूँ, ऑस्ट्रेलिया मत चले जाना, ऑस्टिया, ठीक है, ऑस्टिया में आप जाओगे, ठीक है, लिखते चलते हैं। तो सबसे पहले आप कहाँ गए? आप ऑस्टिया में गए, और फिर ऑस्टिया से आप जाओगे इस तरीके के इनकरेंट कैनाल में। ओके, ये इस तरीके का एक इनकरेंट कैनाल बनता है, उस कैनाल में जाओगे, ठीक है। तो सेकंड क्या है? आईसी इनकरेंट कैनाल। उसके बाद इनकरेंट कैनाल में जाते ही आप प्रोसोफाइल्स के द्वारा रेडियल कैनाल में घुसोगे, ठीक है। तो आप इसे कुछ बहुत ही इजीली वे में आप अपने खुद के कॉपी में इस तरह बनाइएगा कि ये हो गया प्रोसोफाइल, ठीक है, ये हमारा क्या हो गया प्रोसोफाइल।
और प्रोसोफाइल्स के बाद आप देखोगे कि ये पानी कहाँ जा रहा है, मतलब आप गए हो ना अंदर, तो आप ही बताओ आप कहाँ जाओगे। फिर आप जाओगे इस तरीके से रेडियल कैनाल्स में, ठीक है। ये प्रोसोफाइल्स जो है ये रेडियल कैनाल्स में आपको लेकर के जाएगा, ठीक है। फिर उस रेडियल कैनाल से आपने अभी पढ़ा था कि स्पॉन्जोसील के ऊपर छोटे-छोटे आपको एपोफाइल्स नजर आते हैं, है ना, अभी आपने पढ़ा था, तो आप बना लीजिए यहाँ पे ये एपोफाइल्स। अब आप कहाँ जाओगे, एपोफाइल्स में जाओगे, ठीक है। तो लिखते चलो बाबा, ठीक है, लिखते चलो वरना भूल जाओगे। आपने क्या पढ़ा, आप ऑस्टिया के अंदर गए, फिर इनकरेंट कैनाल गए, फिर आप प्रोसोफाइल गए, है ना। प्रोसोफाइल आपको रेडियल कैनाल में लेके गया, तो फिर आप रेडियल कैनाल गए, ठीक है, आरसी लिख देती हूँ मैं, रेडियल कैनाल गए, फिर रेडियल कैनाल से आप एपोफाइल में जा रहे हो, और फिर ये जो एपोफाइल है ये आपको अंदर, मैं कैसे बताऊं, लाइक ये एक सर्कल है, इसके ऊपर मैंने एक छोटे-छोटे होल कर दिए, ठीक है। मान लीजिए एक ये बैग है, एक सर्कल है, बैलून है, ठीक है, मान लीजिए ये बैलून है और ये ऐसा बैलून है कि इसके अंदर मैं पिंस अगर करूं और उसके बाद मैं उसमें पानी भेजना चाहूं तो वो चला जाए। तो उसी तरीके से मैंने इस पोर से क्या किया है, अब अंदर की तरफ पानी जो है वो डालने की कोशिश की है। तो वैसे ये एपोफाइल जो है ये बाहर का पोर है, अब इसके अंदर आप पानी डालोगे तो अंदर जाएगा, और अंदर जाने के बाद एपोफाइल से ये स्पंजोसील में आपको पानी जो है वो जाते हुए दिखाई देगा। तो अब स्पॉन्जोसील में पानी चला गया, और जैसे ही पानी अंदर स्पॉन्जोसील, जैसे कि घड़े के अंदर पानी चला गया, अब ऐसे समझो कि घड़े के अंदर पानी चला गया, घड़े के ऊपर छोटे-छोटे पोर्स थे, एपोफाइल उस फाइल के अंदर से स्पॉन्जोसील घड़े के अंदर गया और फिर उसमें कलेक्ट होकर के पूरी तरीके से जो यहाँ पर फ्रिंजेस लगे हुए थे, जो ऑसिकुलम के फ्रिंजेस लगे हुए थे, उन फ्रिंजेस के द्वारा ये बाहर निकल गए। तो स्पॉन्जोसील से अब वाटर कहाँ चला गया, बाहर, एग्जिट हो गया बॉडी से, ठीक है, कहाँ चला गया, बॉडी से ये एग्जिट हो गया। एग्जिट होते हुए इसने अपने साथ-साथ काफी सारे वेस्ट मटेरियल्स भी ये साथ में लेकर के बॉडी से चला गया। तो this is the flow जिसमें आपको पढ़ना है कि पानी ऑस्टिया से इनकरेंट कैनाल में जाता है, फिर प्रोसोफाइल्स में जाता है, फिर रेडियल कैनाल में जाता है, फिर एपोफाइल में जाता है, फिर स्पंजोसील में जाता है और फिर बाहर। कैसे याद रखना है, ऑस्टिया याद रखिए, आईसी का उल्टा आरसी, प्रोसोफाइल का उल्टा एपोफाइल एंड then spongocoel. बहुत इजी होता है, ठीक है। ऊपर के तीन याद कर लो, नीचे के तीन याद हो जाएंगे। ऑस्टिया लिखो, इन, इनकरेंट कैनाल लिखो, प्रोसोफाइल लिखो, उसके बाद आईसी का उल्टा आरसी, प्रोसोफाइल का उल्टा एपोफाइल एंड ऑस्टिया का उल्टा स्पॉन्जोसील वगैरह। मतलब ऑस्टिया का उल्टा तो आप यहाँ पे ऑस्क्यूलम भी लिख सकते हो, बीच में स्पॉन्जोसील आप याद कर लेना। तो this is the flow जिसमें watercanalsystem ये होता है, और इसी watercanalsystem को हम लोग क्या बोलते हैं, साइकेनॉइड टाइप का watercanalsystem हम बोलते हैं, syconoid type of canalsystem. ठीक है, am I clear with this point? क्या मैं समझाने में सक्षम रही हूँ? चलिए अब इसको थ्योरी वाइज पढ़ते हैं सो that all clear हो जाएगा आपको। देखिए जो ऑस्टिया है ये मैंने अभी बताया कि काफ़ी स्मॉल पोर्स होते हैं बॉडी पे, हमारे जो स्पंजेस होते हैं उनकी बॉडी पे पाए जाते हैं, उनकी सरफेस पे जो ऊपरी सतह होती है, और यहीं से वाटर जो है वो एंट्री लेता है। जैसा मैंने आपको बताया सेंट्रल कैविटी स्पंजोसील ही मेन टारगेट होता है कि मैं किसी तरीके से स्पॉन्जोसील के अंदर चला जाऊँ और बस वहाँ से तो फिर मैं बाहर निकल लूँगा। तो स्पॉन्जोसील तक आने में काफ़ी सारे उसे रास्तों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि आप इनकरेंट कैनॉल में जाओ, फिर प्रोसोफाइल में जाओ, फिर रेडियल कैनॉल में जाओ, फिर एपोफाइल में जाओ, तब आपको स्पॉन्जोसील मिलेगा। लेकिन मेन टारगेट क्या है कि ऑस्टिया से घुसे और स्पॉन्जोसील में चले गए। ठीक है, उसके बाद बीच में आता है रेडियल कैनॉल, जो कि जो कि कैसा है, मुड़ा हुआ है, इमेजिनेशन है। और मैंने आपको पढ़ाया था, जैसे ही मैंने आपको बोला था वहां पर कि जब आप इसका वर्गीकरण कर रहे थे तो वर्गीकरण में मैंने क्या बताया था कि बॉडी वॉल कैसी होगी, फोल्डेड होगी, है ना। मैंने बोला था ना कि बॉडी वॉल कैसी होगी, फोल्डेड होगी। और ये ऑर्डर हेट्रोसिला का इंपॉर्टेंट क्या है, कैरेक्टरिस्टिक है। और देखो यहाँ पर बॉडी आपको फोल्डेड नजर आ गई, जो कि है आपकी रेडियल कैनॉल की। और अभी मैंने आपको बना करके दिखाया रेडियल कैनॉल कुछ इस तरीके से, है ना। ये क्या है, बॉडी वॉल फोल्डेड है। ठीक है, I hope कि आपको समझ में आया है, क्योंकि मैंने बहुत अच्छे एफर्ट्स लगाए हैं समझाने में। मुझे अभी ऐसा लग रहा है कि फाइनली मैंने बहुत अच्छे से समझाया है। ओके, the body wall जो है, ठीक है, जो ये मुड़ी हुई बॉडी वॉल है जिसे आप रेडियल कैनॉल कह रहे हो स्पॉन्जोसील की, ये पेरियोडिकली एक आपको फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस आपको देखने को मिलेंगे। और ये किससे लाइंड होगी, तो कोएनोसाइट से। प्लीज इसे याद रखिएगा, choanocyte is the most important thing. तो जो रेडियल कैनॉल्स की वॉल्स होती हैं वो आपको कोएनोसाइट से बनी हुई दिखाई देती हैं, प्लीज याद रखिएगा। ठीक है, उसके बाद let's move on our next point. जो हमारा, आ, जिस भी फ्रेश वाटर में ये रह रहे हैं स्पंजेस, उनमें जो वाटर होता है वो एंट्री लेता है थ्रू the ostia, फिर वो स्पॉन्जोसील मेन टारगेट पे जाता है और रेडियल कैनॉल्स के द्वारा। ठीक है, सबसे पहले जो वाटर है वो बाहर से अंदर आता है इनकरेंट कैनॉल में, ऑस्टिया के आ, मतलब थ्रू। उसके बाद प्रोसोफाइल से रेडियल कैनॉल्स में जाता है, फिर एपोफाइल से वो क्या करता है, स्पॉन्जोसील में जाता है और फिर ऑस्क्यूलम के द्वारा ये पानी बाहर फेंक दिया जाता है। तो यही अभी मैंने आपको पढ़ाया था। बहुत इजी है, बहुत ही ज़्यादा इजी है, आपको इसमें कुछ काफ़ी ज़्यादा दिक्कत परेशानी की ज़रूरत नहीं है इसमें, ठीक है। इनकरेंट कैनाल जो है ये एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जैसा मैंने आपको बना के बताया था कि ऐसे ट्यूब लाइक है ना, मैंने बताया था ऐसे ट्यूब लाइक है जो कि ऑस्टिया से होते हुए नजर आ रहा था आपको। हैंस ऑल्टरनेटिव अरेंज होते हैं invaginated fold of body wall. The inner end जो होता है इनकरेंट कैनाल का वो पिनाकोसाइट से लाइंड होता है। प्लीज याद रखिएगा किस किस चीज़ों से कौन कौन सी जो मतलब पार्ट्स हैं वो किस किस से लाइंड है। जैसे रेडियल कैनाल कोएनोसाइट से, वैसे ही इनकरेंट कैनाल जो है वो पिनाकोसाइट से। Then प्रोसोफाइल, ये स्मॉल पोर्स होते हैं, मैंने बना के बताया था आपको, रेडियल एंड इनकरेंट कैनाल के बीच में ये पड़ते हैं। ये ईच जो होते हैं वो इंटरसेलुलर चैनल्स बनाते हैं और यहाँ से पानी आपको रेडियल कैनाल्स में देखने को मिलता है। Porocyte to which prosopyle opens into are cylindrical, ये सब चीजें मत पढ़ो, बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। फिर आगे चलते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले रहे हो ना साथ में, फिर मुझे मत कहना, ठीक है, फिर मुझे ना कहना कि दीदी मैंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है। चलो जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो। उसके बाद साइकेनॉइड टाइप का है, मैंने आपको बताया। एक बार और रिवाइज कर दूं क्या, मुझे ऐसा लग रहा है कि एक बार और आपसे रिवाइज, चलिए मेरे साथ बोलिए तो ये सबसे बेटर आइडिया है। चलिए मेरे साथ आपको अब रिवाइज करना है कि कहाँ से कौन सा कैसे गया पानी। पानी है बाहर, ठीक है, ये पानी है, ब्लैक वाटर है, बहुत महंगा पानी है, ठीक है, अच्छे से बताना। अब बताओ ये जो पानी है ये साइकन की बॉडी है। सबसे पहले यहाँ पर क्या चाहिए हमें, हमें चाहिए ऑस्टिया, ठीक है। चलो चलो जल्दी जल्दी बताओ, सबसे पहले पानी ये ब्लैक वाटर कहाँ जाएगा, इतना महंगा पानी है भाई, ये जाएगा ऑस्टिया में, ठीक, ऑस्टिया में गया। ऑस्टिया के बाद कहाँ जाएगा, जल्दी बताओ मेरे साथी बोलो, ऑस्टिया के बाद कहाँ जाएगा? ऑस्टिया के बाद जाएगा ये हमारे इनकरेंट कैनाल में, जो कि ट्यूबुलर है, ये इनकरेंट कैनाल में आ गया। फिर इनकरेंट कैनाल से कहाँ जाएगा, जल्दी बताओ, प्रोसोफाइल में, वेरी गुड। तो अब ये छोटे छोटे minute pores like structure prosopyle में आएगा। फिर प्रोसोफाइल से ये पानी कहाँ जाएगा, ब्लैक वाटर बहुत ही महंगा पानी है, प्लीज आराम से भेजना, इधर उधर गिरना नहीं चाहिए। अब ये जाएगा कहाँ, रेडियल कैनाल्स में, और रेडियल कैनाल्स के रास्ते काफ़ी ज़्यादा मुड़े हुए हैं, है ना, काफ़ी ज़्यादा कठोर रास्ते हैं, तो इस पे आपको इस पानी को काफ़ी समझदारी से लेके जाना पड़ेगा। तो रेडियल कैनाल्स में पानी आ गया। अब रेडियल कैनाल से ये पानी कहाँ जाएगा, ये जाएगा एपोफाइल में, जो कि छोटे-छोटे पोर्स हैं। तो ये मान लीजिए कि एपोफाइल हो गया, और इस एपोफाइल से अब ये पानी कहाँ जाएगा, ये पानी आ जाएगा स्पॉन्जोसील में, जो कि ये पूरा का पूरा ये पानी कहाँ आ गया, ये पानी आ गया हमारे इस पूरे के पूरे स्पॉन्जोसील में। अच्छा, अब स्पॉन्जोसील से ये पानी कहाँ जाएगा, जो ब्लैक वाटर था, अब ये पानी कहाँ जाएगा, अब ये पानी इस स्पॉन्जोसील से बाहर हमारे ऑस्क्यूलम के द्वारा बाहर फेंक दिया जाएगा। ये पानी आया वेट अ मिनट, मैं तो कलर लेने में ही परेशान हो जाती हूँ। ये पानी आया ब्लैक वाटर और फिर ये पूरा कलेक्ट हुआ और फिर ऑस्कुलर फ्रिंजेस के द्वारा ऑस्क्यूलम से इसे हमने क्या किया, बाहर फेंक दिया। क्यों? क्योंकि ये ब्लैक वाटर अभी तक बहुत महँगा था, लेकिन बॉडी में जाते ही जाते उसने पूरे वेस्ट मटेरियल्स उठा लिए और वेस्ट मटेरियल्स को लेकर के हमने इसे बाहर फेंक दिया। तो this is the watercanalsystem. क्या इससे ज़्यादा हलवा क्लियर कोई कर सकता है? नहीं कर सकता है ना। I am proud of me, ठीक है। <laughs> मैं थोड़ा सा अपने आप को भी शाबाशी दे सकती हूँ, इतना कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है भाई, आपको नहीं पता, ठीक है। हमने तो नहीं समझे अपने प्रोफेसर्स वगैरह से, समझ लिए होते तो आज कुछ और ही बात होती। मेरे, मुझे तो किसी ने इतने अच्छे से समझाया, मतलब बैठ करके मुझे नहीं समझाया है कि ऐसे ऐसे यहाँ जाता है फिर यहाँ से यहाँ जाता है, नहीं समझाया है, believe me if I say this, ठीक है। चलो अब एक्सकरेंट कैनाल की बात करते हैं। ये कैनाल्स जो होते हैं, वेट, ये कैनाल्स जो होते हैं ये रेडियल कैनाल्स के are used by radial canals के द्वारा यूज़ किए जाते हैं, क्योंकि यहीं से पानी आप स्पॉन्जो, मतलब यहाँ से पानी आप स्पॉन्जोसील, अ, की तरफ लाइक होता है ना मुड़ा देते हो कि स्पॉन्जोसील में ही पानी जाए, और ये भी पिनाकोसाइट से क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं। एपोफाइल जो होते हैं they are इनगर्डल्ड और ये कॉन्ट्रेक्टाइल मायोसाइट्स होते हैं और इनकी ओपनिंग हमारे स्पॉन्जोसील में होती है, ठीक है। और पानी भी जो है स्पॉन्जोसील में है वो इसी से एंट्री लेता है। तो this is all about your canalsystem and again this is the pathway जिसमें आपको याद रखना है कि वाटर आउटसाइड से incurrent canal, radial canal, spongocoel, exit of the body. Okay, बीच बीच के ये याद रख लेना कि ऑस्टिया है, है ना, प्रोसोफाइल है, ऑस्क्यूलम है। चलो जल्दी बताओ, रेडियल कैनाल की लाइनिंग किससे होती है? जो वॉल ऑफ रेडियल कैनाल है वो किससे लाइंड होता है? जो वॉल ऑफ इनकरेंट कैनाल है वो किससे लाइंड होता है? और जो वॉल ऑफ एक्सकरेंट कैनाल है वो किससे लाइंड होता है? Tell me, uh, all the answer in the comment section, ठीक है। सभी के आंसर हमें कमेंट सेक्शन में चाहिए, और अगर नहीं आप आंसर दे रहे हो that means कि आप पढ़ नहीं रहे हो, आप सिर्फ यहाँ पे ऐसे ही आए हो, आप पढ़ नहीं रहे हो, ठीक है। चलो अब ऑस्क्यूलम, ये तो मैंने एक बहुत ही अच्छी पिक्चर, ना जाने मुझे कहाँ से इतनी अच्छी पिक्चर मिल गई है, प्लीज़ आप इसे पहले तो स्क्रीनशॉट कर लो। और चलो मैं ऐसे ही समझाती हूँ आपको कि इसमें आप देख रहे हो ऑस्क्यूलम, अब नजरें आप देखते रहना, ठीक है। सबसे पहले वाटर जो है वो डर्मल ऑस्टिया से एंट्री लिया है, ठीक है। फिर आप देख रहे हो इनकरेंट कैनाल, इनकरेंट कैनाल से आपको नजर लेकर के जानी है प्रोसोफाइल्स की तरफ, प्रोसोफाइल्स से फिर पानी आपको रेडियल कैनाल्स की तरफ देखने को मिलेगा, एंड फिर रेडियल कैनाल से एपोफाइल्स की तरफ, फिर स्पॉन्जोसील में पानी आएगा, एंड then ऑस्क्यूलम से वाटर जो है वो बाहर निकल जाएगा। Am I clear with this? Radial canals के पास क्या आपको स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स दिखाई दे रही हैं जिनका नाम है कोएनोसाइट? क्या आपको दिखा? क्या आपको ये दिखा कोएनोसाइट? कहाँ है ये? ये रेडियल कैनाल्स के पास है। These are the radial canals ठीक है, folded structure, are the choanocytes.
And these
Okay, ये क्या है? ये है कोएनोसाइट्स जो कि हमारे रेडियल कैनाल्स पे आपको देखने को मिलते हैं। अभी तभी से सोच रहे होगे दीदी क्या कोएनोसाइट कोएनोसाइट कर रही हो, बता दो ना कि क्या है इसका मतलब काम क्या है। तो देखो कोएनोसाइट एक ऐसे स्पेशल टाइप के आपको सेल्स दिख, सबसे पहले तो कोएनो और साइट मतलब सेल, तो कोएनोसाइट एक स्पेशल टाइप के सेल हैं जो कि आपको radial canals and radial chambers में दिखाई देते हैं, ठीक है। कोएनोसाइट क्रिएट करते हैं water current using their flagella. Flagella को यूज करके कोएनोसाइट्स वाटर करंट को काफी ज्यादा बैलेंस रखते हैं। वो इसलिए बैलेंस रखते हैं क्योंकि उसी वाटर कैनाल से आपको फीडिंग एंड गैस एक्सचेंज भी कराना है। Because मैंने क्या कहा था कि हमारे sycon में कोई भी ऑर्गन नहीं पाया जाता है, और जब कोई ऑर्गन नहीं पा रहा है, मतलब पाया जा रहा है, तो कैसे न्यूट्रिशन करेगा, कैसे रेस्पिरेशन करेगा, तो वो जिंदा क्यों है? खुद सोचो ना कि फिर वो जिंदा क्यों है भाई। वो जिंदा इसलिए है क्योंकि उसमें अभी वाटर कैनाल जिंदा है, है ना, वाटर कैनाल चल रहा है। watercanalsystem जो है यही रिस्पॉन्सिबल होता है फीडिंग मैकेनिज्म के लिए भी, रेस्पिरेशन के लिए भी, एक्सक्रीशन के लिए भी। तो ये जो डिफरेंट फिजियोलॉजिकल प्रोसेसेस हैं जैसे कि न्यूट्रिशन अपटेक हो गया, गैस एक्सचेंज हो गया, वेस्ट मटेरियल का रिमूवल हो गया, इन सभी का कार्य जो है ये हमारे कोएनोसाइट्स, अ, जो कोएनोसाइट्स होते हैं उनके द्वारा कराया जाता है। कोएनोसाइट्स जो हैं ये फूड को ट्रैप करते हैं, पकड़ते हैं फूड पार्टिकल्स को, जो कि वाटर, जैसे मुझे फिर उतना बनाना पड़ेगा, वेट, देखो मैंने बोला ना ये थी आपकी, अ, वॉल, ठीक है, बाहर वाली sycon की, और इस पे लगे हुए हैं काफी ज्यादा आपको यहाँ पे ऑस्टिया दिखाई देंगे, है ना। और ऑस्टिया से जैसे ही आप, मैं वो अंदर का चीज नहीं बताऊंगी, ठीक है। अब ये रेडियल कैनाल है, ठीक है। अब यहाँ पर रेडियल कैनाल्स के पास ये कोएनोसाइट्स बैठे हुए हैं, और ऐसे हवलदार हैं ये ना, ऐसे हवलदार हैं कि यहाँ बैठे रहते हैं एकदम चुपचाप, कोई, कोई ऐसे ना आवाज भी नहीं करेंगे और ऐसे चुपचाप बैठे होंगे, ठीक है, कि आजा बेटा आजा, आजा तू खाना आजा, पहले मैं तुझे पकड़ता हूँ, ठीक है। ये ऐसे बैठे होंगे हाथ पसार के एकदम, है ना, ऐसे भीख मांगते हुए ऐसे बैठे होंगे। <laughs> और जैसे ही, जैसे ही पानी का फ्लो अंदर घुसा, ठीक है, जैसे ही पानी जो है वो भारी मात्रा में ऑस्टिया से अंदर आया, तुरंत ये चालू हो जाएंगे, ये चालू हो जाएंगे और खाना जो इस पार्ट, इस मतलब पूरे के पूरे पानी में है, ठीक है, जो छोटे-छोटे फूड पार्टिकल्स इस पानी के साथ बह करके, अरे यार ये जो छोटे-छोटे फूड पार्टिकल्स इस पानी के साथ बह करके आए हैं, इसे ये अपनी झोली में पकड़ने लगेंगे कि आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ठीक है, और उसे पकड़ करके ट्रैप कर लेंगे। अपने पास उसने इतना खाना क्या कर लिया, ट्रैप कर लिया। अब इस खाने को वो, यही इनका न्यूट्रिएंट है, इसी को अपटेक करेंगे और इनके अंदर जो खाना है वो आराम से रहेगा। सेकेंड, इसके अलावा ये एक और काम करते हैं, इन्होंने खाना तो कलेक्ट कर लिया, लेकिन एक ही कोएनोसाइट थोड़ी है, कोएनोसाइट की तो पूरी वहां पे सेना है ना, तो एक और कोएनोसाइट बैठा है, वो कह रहा है कि चलो मैं क्या नाम रखूं इसका, कोएनो, जो ये हमारा कोएनोसाइट है ये कह रहा है, ये फूड ले रहा है, ठीक है, तो ये फूडी भैया, तो ये क्या कहता है दूसरा वाला, और ये ऑक्सीजन ले रहा है, तो ये ऑक्सी भैया। अब ये जो ऑक्सी भैया हैं ये फूडी भैया से कहते हैं कि भैया ऐसा है तुम खाना लो, ठीक है। क्या कहता है ऑक्सी भैया जो है वो फूडी भैया से कहते हैं भैया तुम खाना लो, मैं ऑक्सीजन लेता हूँ, है ना। तो जैसे ही इस पानी की एंट्री होती है वैसे ही ये भी जो हमारे ऑक्सी भैया है ना, जो ये ऑक्सी भैया हैं ये इस पानी से तुरंत का तुरंत ऑक्सीजन लेने का काम शुरू कर देते हैं और ये अपना इस पानी से जितना ऑक्सीजन, जितना डिसॉल्व ऑक्सीजन होता है इस वाटर में, क्योंकि आपको पता है ना H two O, H two O में ऑक्सीजन है भाई, तो इसमें जितना इस वाटर में डिसॉल्व ऑक्सीजन है ये ऑक्सी भैया उसको ले लेते हैं। तो कोएनोसाइट में आपको दो भैया लोग का या, नाम याद रखना है कि एक भैया है आपके फूडी भैया और एक भैया है आपके ऑक्सी भैया। फूडी भैया जो है वो फूड का कलेक्शन करते हैं, जो भी उस पानी से आए हुए छोटे-छोटे पार्टिकल्स उस, उस पानी में होंगे फूड के, उसे वो पकड़ेंगे। एंड ऑक्सी भैया हमारे जो होंगे वो ऑक्सीजन, जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होगा उसे वो क्या करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक है। पानी अंदर गया, स्पॉन्जोसील से स्पॉन्जोसील तक पहुंचा, फिर ऑस्टिया, ऑस्क्यूलम से बाहर निकला। तो ये जो बाहर निकल रहा है उस दौरान पे आपको दिखेगा एक्सक्रीशन का प्रोसेस। किस चीज़ का एक्सक्रीशन होगा? एक्सक्रीशन होगा कार्बन डाइऑक्साइड का। ये ऑक्सीजन ले रहे हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर भी तो छोड़ेंगे, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बाहर निकलता है थ्रू the osculum, जो वाटर में ही फिर वो डिसॉल्व होकर बाहर निकल जाता है। और खाना खाया है तो वेस्ट प्रोडक्ट बनेगा, वो वेस्ट प्रोडक्ट भी उसी पानी में घुलनशील होकर के उसी ऑस्क्यूलम से बाहर जो है वो निकल जाता है, ठीक है। कोएनोसाइट का काम पता चला? कोएनोसाइट जो है वो हमारे फूड को ट्रैप करते हैं, ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज कर देते हैं थ्रू the choanocyte. तो आपको पता चल रहा है कि पूरे ऑर्गन्स, जितने ऑर्गन्स हमारी बॉडी में है, सबका कार्यभार हमारे कोएनोसाइट्स ने उठा के रखा हुआ है। कोएनोसाइट्स में आपको दो फैमिली नजर आएगी, एक फैमिली होगी हमारे फूडी भैया की, एक फैमिली होगी हमारे ऑक्सी भैया की। जो फूडी भैया की फैमिली है उसमें भी सेना बनी हुई है और जो ऑक्सी भैया की फैमिली है उसमें भी सेना बनी हुई है। तो ऑक्सी भैया जो है उनकी सेना ऑक्सीजन ट्रैप करेगी और मतलब एब्जॉर्ब करेगी, और जो फूडी भैया हैं उनकी सेना जो है वो फूड ट्रैप करेंगे, ठीक है। Am I clear with this point? Okay, I think I am. Okay, take the screenshot. पहले मुझे इसे, आप भी सोचते हो कि दीदी पहले पूरा गोज दो इस पे, है ना, <laughs> ये इसमें पूरा गोज दो दीदी इस पे और फिर कहो स्क्रीनशॉट लेने को। चलो स्क्रीनशॉट ले लो। अच्छा, अब वाटर कैनाल का वही जितना मैंने अभी एनर्जी लगा के बोला है ना, वही सब चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है कि वाटर Canalsystem जो है वो आप देखोगे कि इसी के द्वारा ये एक मीडियम लाइक बनाता है जिसमें आप देखते हो कि यही रेस्पिरेशन एक्सक्रीशन हर चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो एक्सचेंज जो होता है बॉडी में, स्पॉन्जेस में इन आउट जो भी एक्सचेंज होता है, इंटरनल एक्सटर्नल कुछ भी, तो वो हमारे वाटर कैनाल के द्वारा होता है। इसी वाटर कैनाल के द्वारा जो करंट, अ, जो फूड एंड ऑक्सीजन है उसे बॉडी के अंदर लेके आया जाता है, और इसी वाटर कैनाल के अंदर जो आपके नाइट्रोजनस वेस्ट हो गए, जितने भी आपके वेस्ट मटेरियल्स हैं वो सब इसी वाटर कैनाल के द्वारा बाहर, including the C O two also, ठीक है। और यही वाटर कैनाल जो है ये कैरी करता है रिप्रोडक्टिव बॉडीज। हमसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी आपको वाटर कैनाल के द्वारा दिखाई दे रहा है। मतलब आपको समझ में आ रहा है सारा काम वाटर कैनाल ने अपने, अ, मतलब सर पे ले रखा है। कुछ मत करो भाई, कोई ऑर्गन मत दो भगवान जी, कोई ऑर्गन मत दो, बस मुझे दे दो, मैं ही काफी हूँ, है ना। तो इसने पूरा अपने ऊपर जिम्मेदारी लिया हुआ है, nutrition uptake, excretion, respiration, reproduction, सब कुछ। So we are done with the water canalsystem. काफ़ी मज़ेदार हम लोगों की आज की क्लास रही है। इसी बात पे इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा एंड प्लीज़ लाइक करके जाइएगा, ठीक है। चलिए न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन की बात करते हैं। जैसा कि मैंने ऑलरेडी बोल दिया है, बट थ्योरी आपको देना जरूरी है, वरना आप कॉपी में लिखोगे क्या, है ना। जो स्पंजेस होते हैं वो फीड करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पे, जो कि उनकी बॉडी के अंदर एंट्री करते हैं। अब ये फीड कैसे करेंगे? वही पानी के अंदर, पानी के द्वारा एंट्री हुई, कोवेनोसाइट ने पकड़ लिया। कोवेनोसाइट जो है वो इनगल्फ करता है इन फूड पार्टिकल्स को, जो फूडी भैया हैं उनकी सेना पूरा इनगल्फ करेगा बैठ के, और एमीबॉइड सेल को पास कर देता है। एमीबॉइड सेल जस्ट कोवेनोसाइट के नीचे ही होते हैं, और ये एमीबॉइड सेल जो है इनका इन फूड का क्या करते हैं, डाइजेशन करना स्टार्ट कर देते हैं। डाइजेशन होने के बाद एसिमिलेटेड प्रोडक्ट जो होता है वो वेरियस जो इनकी बॉडी होती है sycon की, वहाँ तक पहुँचा दी जाती है, ठीक है। टेक the screenshot now. आगे बढ़ते हैं। देखिए फिर क्या होता है, इसी तरीके से एसिमिलेशन होने के बाद एब्जॉर्प्शन की प्रोसेस होगी और अपना ग्रोथ एंड डेवलपमेंट अच्छे से एनर्जी लेके स्पंजेस करते रहेंगे। बेसिकली यहाँ पर जो न्यूट्रिशन होता है वो होलोजोइक होता है और डाइजेशन इंट्रासेलुलर होता है। मतलब होलोजोइक कैसे हुआ? होलोजोइक का मतलब तो है कि हम कोई चीज़ तुरंत लेके घोट ले रहे हैं, एज it is है हम घोट ले रहे हैं। तो कोएनोसाइट यही तो कर रहा है। वहाँ पे क्या लिखा था? इनगल्व लिखा था। इनगल्व मतलब होता है घोटना। तो कोएनोसाइट क्या कर रहा है? खाने को घोट रहा है, है ना, वो चबा नहीं रहा है, वो डायरेक्ट घोट रहा है। तो इसीलिए होलोजोइक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा न्यूट्रिशन। एंड एक सेल कोएनोसाइट के अंदर एमीबॉइड सेल में क्या, देखो कोएनोसाइट ने क्या किया, घोटा, that's why holozoic है। एमीबॉइडल सेल, एक सेल के अंदर डाइजेशन हो रहा है, that's why इनका जो इंट्रासेलुलर डाइजेशन इनमें आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
A process comparable to the protozoan, some amoeboidal cells often contain chlorophyll. कुछ amoeboidal cells chlorophyll या ग्रीन पिगमेंट्स भी आ, आपको देखते हैं कुछ अनदर पोरीफेरेंस में, उनमें आपको दिखाई देंगे, जो कि ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन करने के लिए भी एक पोरीफेरेंस को, पोरीफेरा को क्या करता है, एलिजिबल कर देता है कि ठीक है भाई तुम्हारे में क्लोरोफिल है, अब तुम चलो खाना खुद ही बनाओ फोटोसिंथेसिस के दौरान, ठीक है, तो एलिजिबिलिटी दिला देता है। उसके बाद ये the presence of algae within the sponges, sponges के अंदर अगर एल्गी है तो ये उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। एल्गी पूरा ग्रीन मस्त रहती है, हाँ एकदम प्यारी ब्यूटीफुल सी खूबसूरत सी, और स्पंजेस पे लगी रहती है और पूरा बाल वाल अपना सही करके एकदम प्यारी खूबसूरत सी बनी रहती है। और ये क्योंकि इसके पास खूब सारा क्लोरोफिल होता है तो ये फोटोसिंथेसिस के दौरान खाना बनाती है, है ना। और फोटोसिंथेसिस से खाना बना करके ये क्या करती है, आराम से इन स्पंजेस को खाना दे देती है कि लो भाई तुम खाना खा लो, है ना। और खाना इनको देती है, उसी से इनका न्यूट्रिशन हो जाता है, एक्सक्रीशन और रेस्पिरेशन भी वही डिफ्यूजन के द्वारा हो जाता है। द कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल्स जो होते हैं are recorded in the amoeboidal cell. कुछ, अ, जो फ्रेश वाटर स्पंजेस होते हैं उनके जो एमीबॉइडल सेल है ना, उसमें फ्रेश वाटर स्पंजेस में नहीं, फ्रेश वाटर स्पंजेस के एमीबॉइडल सेल्स में आपको कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल्स दिखाई देते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ऑस्मोरेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में। Am I clear with the slide? Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। Take the screenshot. Okay, let's move on our next slide. Reproduction, the last, uh, part of the today's video. Sycon जो है एक टाइप का स्पंज है जो कि क्लास कैलकेरिया से बिलोंग करता है और इसकी बॉडी में सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल दोनों ही तरीके का रिप्रोडक्शन पाया जा सकता है। अब पहले स्क्रीनशॉट ले लो और मैं एक बार पढ़ देती हूँ, उसके बाद बताती हूँ। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनमें बडिंग के दौरान होता है, जैसे कि बर्ड्स का फॉर्मेशन होता है, छोटे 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 आउटग्रोथ्स आपको इन साइकन्स की बॉडी में से दिख-, निकलते हुए दिखाई देंगे और जैसे ही ये बर्ड्स निकलेंगे और दूसरी जगह पर लगेंगे एक नया साइकन बन जाएगा, फिर उसमें से कुछ टूटा नया बन गया, है ना। तो ऐसे ही अपनी पॉपुलेशन बना लेते हैं। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको देखने को मिलता है। गैम्युलेशन एक अनदर, अ, आपके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का टाइप है जिसमें इंटरनल बर्ड्स बनते हैं। इंटरनल बर्ड बनेगा, बडिंग में एक्सटर्नल बन रहा है, आउटग्रोथ है, लेकिन गैम्युलेशन में इंटरनल बर्ड्स बनते हैं जिन्हें हम गैम्यूल्स कहते हैं, कई लोग जेम्यूल्स भी बोलते हैं। तो गैम्यूल्स जो होते हैं ये अनफेवरेबल कंडीशंस में फॉर्म किए जाते हैं साइकन्स के द्वारा। ये जेम्यूल्स या गैम्यूल्स जो है ये एक प्रोटेक्टिव कवरिंग इनके पास होती है और ये बहुत ही लाइक तुम इनको सर्दी में रख लो, गर्मी में रख लो, बरसात में रख लो, किसी भी कंडीशन में रख लो, ये जिंदा रह जाएंगे क्योंकि इनके ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर है और ये जिंदा रहेंगे और फिर कहीं अच्छा सा सबस्ट्रेटम पाए, मस्त अपना ग्रो कर लिए, है ना। तो इस तरीके से इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। अब मैं आपको विजुअलाइज भी करा देती हूँ, देखिए ये रहा एक स्पंज और बडिंग के दौरान इस स्पंज में से छोटा सा आउटग्रोथ निकला, ठीक है, ये आउटग्रोथ निकल गया, ऐसा लग रहा है कैक्टस बन गया है, बट ठीक है कैक्टस मत समझो। ओके, अब क्या होगा, यहाँ से ये जो पोर्शन है, इतना पोर्शन मान लीजिए ये टूट के गिर गया, मैं ही गई और मैंने तोड़ दिया, पता नहीं मुझे क्या, मुझे क्या खुशी मिल रही है, मैंने तोड़ दिया इस पार्ट को, और जैसे ही तोड़ा ये गिर गया नीचे। वैसे तो ये अपने आप ही टूट जाएगा, बट मैं गई तोड़ दिया मैंने, और टूटा और जैसे ये नीचे गिरा, फिर मैं दो दिन बाद देख रही हूँ कि भाई ये जो टूटा था ये तो इतना बड़ा हो गया है ना। फिर ये इसमें और ब्रांचेस निकलने लगी, तो ये पहले एक था, अब जाके देखो तो वहाँ पे दस स्पंजेस आपको दिखाई देंगे। तो ये प्रोसेस हो गई बडिंग की। जेम्युलेशन या गैम्युलेशन की जो प्रोसेस है उसमें क्या होता है कि ये हमारे Sycon की बॉडी है, इसमें छोटे-छोटे गैम्यूल्स आपको इंटरनली छोटे-छोटे गैम्यूल्स बनते हुए दिखाई देंगे। अब मान लीजिए ये एक गैम्यूल है, ठीक है, इसको बहुत ही प्रोटेक्टिव कवरिंग मिली है, भगवान का एक ऐसा इनके ऊपर क्या बोलते हैं उसको, आशीर्वाद है कि इनके पास इतनी प्रोटेक्टिव लेयर है कि इसके ऊपर आप धूप ला दो, बरसात ला दो, गर्मी ला दो, बाढ़ ला दो, कुछ भी ला दो भाई, ये नहीं टूटने वाला है। अब ये जेम्यूल्स बड़े ही अच्छे से क्या होते हैं, आराम से पड़े हुए होते हैं, और जैसे ही एक फेवरेबल कंडीशन पाएँगे ये क्या करेंगे, एक नया Sycon बना लेंगे। तो this is the asexual type of reproduction, gemmulation and asexual reproduction में बडिंग। देखिए जेम्युले बडिंग की मैं बात करूं तो ये तो नॉर्मल है, ये आपको नॉर्मल कंडीशंस में दिखाई देगी, लेकिन जेम्युलेशन की जो प्रोसेस है, टेक the screenshot, gemmulation की जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में आप अनफेवरेबल कंडीशन देखोगे, मतलब कि Sycon नहीं चाहता है कि वो जेम्युलेशन का फॉर्मेशन करे, बट अब कंडीशन ही नहीं है ऐसी, तो भाई करना तो पड़ेगा, करना तो पड़ेगा, तो जेम्यूल का फॉर्मेशन कर लिया। लाइक वो सोचता है कि भाई मेरी पूरी प्रजाति खत्म हो जाए, इससे बेटर तो यही है कि मैं जेम्यूल बना लूँ, हो सकता है कभी अच्छा फेवरेबल कंडीशन मिले तो ये जेम्यूल नया Sycon बना ले। इसलिए याद रखिएगा कि बडिंग हमेशा नॉर्मल कंडीशन में दिखाई देगी, लेकिन जेम्युलेशन जो है वो नहीं, वो अनफेवरेबल कंडीशन में ही बनती है। Okay, now let's talk the last slide, I think. Okay, the last slide is your Sycons reproduction, the sexual reproduction. Sycon sponges hermaphrodite होते हैं, मीनिंग इनके पास मेल एंड फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। इंटरनल फर्टिलाइजेशंस इनमें देखने को मिलते हैं। स्पर्म्स जो होते हैं वो रिलीज किए जाते हैं वाटर में by one sponge and taken in by another through specialised channel. Fertilization internally आपको दिखाई देता है। फिर डेवलपमेंट इनमें फर्टिलाइज्ड एग जो होता है वो लार्वा में डेवलप होता है, जो कि वाटर में रिलीज कर दिया जाता है, और ये लार्वा कोई एक अच्छा सा जगह देख के, कोई अच्छा सा रॉक, कोई अच्छा सा सेल देख करके उस पर चिपक जाता है और फिर वहीं से अपना न्यूट्रिशन लेते लेते ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करता है, और ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होने के बाद बड़ा सा एक Sycon बन जाता है। ठीक है, क्या बोला इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, देखो मैं समझाती हूँ। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ा, बडिंग, जेमुलेशन। सेक्सुअल में क्या होता है, ओवा एंड स्पर्म का फॉर्मेशन होता है। जो मेल है, ठीक है, female and this is male. Female जो है वो ओवा सिक्रीट कर रही है, मतलब प्रोड्यूस कर रही है, सिक्रीट नहीं भाई, प्रोड्यूस कर रही है, और जो स्पर्म है वो मेल प्रोड्यूस कर रहे हैं। क्या होगा कि जो ओवा एंड स्पर्म है वो हमारे जो, अ, sycon होती है उसकी बॉडी में मीजोग्लिया नाम होता है, एक पार्ट होता है, यहाँ पर आपको ये ओवा एंड स्पर्म देखने को मिलेगा। जो मीजोग्लिया पार्ट होगा ना sycon का, उसी में आपको ओवा एंड स्पर्म देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अब जो स्पर्म है उसके पास होती है टेल, ये रहा स्पर्म और इसके पास है टेल, तो ये कर पाएगा स्विम, ठीक है, ये रहा स्पर्म, इसके पास है टेल, तो ये कर पाएगा स्विम। ये स्विम करके वाटर कैनाल के द्वारा क्या करता है, ओवा से फर्टिलाइज कर लेता है। देखो ओवा जो है वो amoeboids moving through mesoglea, ova amoeboidal cells मतलब एमीबॉइड सेल जो चीजें हैं उसका सहारा लेकर के आती है, स्पर्म टेल के सहारा लेके आता है, दोनों आते हैं, दोनों क्या करते हैं, फर्टिलाइज कर लेते हैं, ठीक है। इन्होंने क्या किया, फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट का फॉर्मेशन होता है और जाइगोट के बाद इनमें डेवलपमेंटल स्टेजेस चलती हैं एंड डेवलपमेंटल स्टेजेस के बाद जाइगोट का बाद आपको डेवलपमेंटल स्टेजेस दिखेंगी, डेवलपमेंटल स्टेजेस के बाद आपको लार्वा का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। फिर ये लार्वा क्या है, ये आउटसाइड ऑफ द बॉडी आ जाती है। अब larva outside of the body आ रही है ना, तो डेवलपमेंटल स्टेज कहाँ चल रही है, डेवलपमेंटल स्टेज चल रही है बॉडी के अंदर। तो याद रखिएगा कि जो हमारा डेवलपमेंटल स्टेज होता है sycon की बॉडी में वो इनसाइड द मदर चलता है। क्या बोला मैंने कि डेवलपमेंटल स्टेज sycon का हमेशा ही मदर के अंदर चलेगा और जैसे ही लार्वा बन जाएगा लार्वा बाहर आएगा और बाहर आकर के वो एक अच्छा सा सबस्ट्रेटम देख करके उससे जुड़ जाएगा, ठीक है, समझ गए। और द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ये तो रिप्रोडक्शन की बात हो गई खत्म, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि स्काइफा का लार्वा क्या है, sycon का लार्वा क्या है, तो याद रखिए, नोट करिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, एम्फीब्लास्टुला। ओके, एम्फीब्लास्टुला ये है हमारे sycon का larva. So this is all about the today's video. The last thing is कि स्पंजेस जो होते हैं ये क्रूशियल रोल प्ले करते हैं मैराइन इकोसिस्टम में, क्योंकि ये काफ़ी सारा जो वाटर होता है उसे फिल्टर करते जाते हैं और न्यूट्रिएंट्स को रिसाइकल करते जाते हैं। तो इस चीज़ को भी याद रखिएगा। एक और पॉइंट एंड ऐसे ही वही पॉइंट है कि रेट ऑफ द फ्लो जो होता है हमारे वाटर का स्पंजेस की बॉडी में वो 0.01 मिलीमीटर पर सेकेंड होता है।
ये रेट ऑफ फ्लो होता है हमारे sycon की बॉडी में वाटर का, 0.01 मिलीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। एवं वाला पॉइंट है ये, ठीक है। तो this is all about the today's video, this is all about the sponges. हाँ, आई होप कि आपको समझ में आया होगा sycon. एंड, uh, आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा अच्छी चली है, मुझे ऐसा पर्सनली लग रहा है। मैं बहुत थोड़ा सा ना, uh, मैं नर्वस हो गई थी sycon पढ़ाने से पहले कि पता नहीं मैं ठीक से समझा पाऊंगी या नहीं, क्योंकि canalsystem मैंने ऑलरेडी बोर्ड पे बहुत अच्छे से समझाया है, बट स्टिल नए बच्चे नई थिंकिंग, तो मुझे ऐसा था कि यार मैं समझा लूँ बस। और मुझे अभी को ऐसा लग रहा है कि भाई मैंने तो आज वेल डन वाला काम कर दिया है, ठीक है, क्योंकि बहुत अच्छा आपको मैंने समझाया, मुझे ऐसा लग रहा है। अब आपको क्या लग रहा है मुझे नहीं पता, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि क्या आपको ये canalsystem समझ में आया है। And now let's meet in the next video. तब तक के लिए आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, भूलिएगा नहीं बिल्कुल भी कि चैनल को आपको सब्सक्राइब करके जाना है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों अपने कलीग्स के पास। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, be happy, bye bye.